हे हेलो गाइस, कैसे आप सब लोग। मेरा नाम है रवि और आप देख रहे हो Videos Showtime channel. तो ये देखिए मैंने क्या मंगवाया है मेरी Continental G T के लिए। एक एक बहुत ही अच्छी सी बढ़िया सी एसेसरीज मंगाई है अमेजोन वेबसाइट पर से। तो मैं अमेजोन वेबसाइट पे कुछ मेरी Continental G T के लिए सर्च कर रहा था कि चलिए भाई आ, कि, कितना टाइम हो गया है अपनी Continental G T के लिए मैंने कुछ परचेस नहीं किया। तो सर्चिंग करते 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 मेरे को ये वाली ग्रिल मिल गई थी जो बहुत ही मस्त एकदम अट्रैक्टिव है। इसका जो कलर है ना एकदम मैट ब्लैक कलर है, देखो एकदम मैट ब्लैक कलर है। और इस इसका जो अट्रैक्शन है रेड कलर का वो बहुत ही ज़बरदस्त है। और बिल्ड क्वालिटी तो एकदम माइंड ब्लोइंग है, शानदार है। देखिए इसकी बिल्ड क्वालिटी एकदम हैवी मेटल का प्लेट है, एकदम हैवी। तो जब इसको इसके ऊपर इंस्टॉल करेंगे तो कितनी ज़बरदस्त दिखेंगी देखो, क्योंकि ये वाली जो पैटर्न है वो रेड कलर की है, अपनी जो Continental G T है ना वो भी रेड कलर की है, तो दोनों का बहुत ही मस्त मैचिंग होगा। तो गाइस अपना जो नया Radiator Guard है उसको यहाँ पे लगाना है। तो सबसे पहले ये वाला जो गार्ड है पुराना वाला वो निकालना पड़ेगा। उसके लिए ये जो यहाँ पे दो स्क्रू दिए गए हैं उसको निकालो। उसके बाद ये दोनों स्क्रू निकलेंगे तो ये पूरा जो Radiator Guard है वो निकल जाएगा। और ये निकालने के बाद अपना जो नया वाला Radiator Guard है वो लगाएंगे। और गाइस इस वीडियो के अंदर सबसे पहले मैं how to install this accessories, उसके बाद मोटो ब्लॉगिंग आएगा और लास्ट एंड में आपको मैं पूरा मेरी जो कुछ Continental G T है उसका सिनेमेटिक व्यू बताऊंगा। सिनेमेटिक व्यू के साथ आपको ये एसेसरीज देखने को मिल जाएंगी। और हाँ, आपको ऐसा लगा कि मैंने चश्मा क्यों पहना है, चश्मा इसलिए वजह से पहना है कि मैं सुबह के छः बजे तक जागा था तो मेरी आंखें हैं ना एकदम फूल गई है और रोशनी ज़्यादा है, तो इसलिए मेरे को चश्मा पहनना पड़ा। तो गाइस यहाँ पे ध्यान में रखना कि ये जो यहाँ पे चार नट है ना, तो पहले मैंने ये निकालने की कोशिश की तो भी नहीं निकल रहा था। तो बाद में मैंने ये दोनों स्क्रू लूज़ किए, तो लूज़ करते करते पीछे से स्क्रू गिरा तो मेरे को पता चला कि ये दोनों जो ब्लैक स्क्रू है ना उसके पीछे भी नट है, तो वो नट पकड़ के आपको इसको अनस्क्रू करना पड़ेगा। देखो मैं पीछे से वो नट बताता हूँ अगर पॉसिबल है तो। देखो ये रहा ब्लैक ब्लैक जो छोटा सा स्क्रू है उसका नट ये रहा, और जो बड़ा सा स्क्रू है उसका नट ये रहा। तो आपको है ना पीछे से स्पैनर से पकड़ के रखना पड़ेगा ये वाला स्क्रू को, तब जाके तब जाके ये आ, ये दोनों जो ब्लैक कलर के स्क्रू है ना वो निकल पाएंगे। दस नंबर का स्पैनर है और ये वाला डिसमिस, तो ये आगे से मैं निकालूंगा और पीछे से नट को पकड़ के रखूंगा। तो अभी ये आसानी से निकल पा रहा है। देखो पहले तो क्या होता कि ये जो स्क्रू थे ना वो निकल ही नहीं रहा था, वो गोल गोल घूम रहा था, लेकिन अब देखो कैसे फटाफट निकल रहा है।
तो लो गाइस, ये पूरे जो स्क्रू थे वो निकल गए। अभी ये वाला रेडिएटर को निकालते हैं। तो पहले मैं नीचे से खींच नीचे से खींचा तो निकल गया। अभी थोड़ा ऊपर ऊपर की ओर उसको खिसकाना पड़ेगा। हाँ, तो ये देखिए निकल गया पूरा Radiator Guard. तो ये चेकआउट कीजिए दोस्तों, दोनों ग्रिल सामने है, तो क्या फ़र्क है आप देख लीजिए, कितना बड़ा फ़र्क है। तो इसके अंदर जो कंपनी स्टॉक Radiator Guard आता है ना, तो ये बहुत ही लाइट वेट है, एकदम लाइट वेट है, एकदम हल्का सा है। हाँ, ये जो ग्रिल है ना वो बहुत ही मतलब बड़ी है, इसके अंदर कुछ भी जा सकता है, लेकिन ये बहुत ही अच्छी है क्योंकि एकदम लाइट वेट है। और ऊपर से यहाँ पे देखो स्पॉन्ज दिया गया है यहाँ पे, तो स्पॉन्ज की वजह से इसके अंदर कुछ है ना गैप में से कुछ जा नहीं पाएगा। तो कंपनी वाला भी अच्छा है। और ये देखिए अपना नया वाला, तो ये वाला जो गार्ड है ना वो थोड़ा हैवी है, इससे तो हैवी है, इससे ये वाला तो थोड़ा हैवी है। और क्या है, इसका जो फिटिंग फिनिशिंग है वो बहुत ही ज़बरदस्त है, देखने में एकदम ब्रांडेड दिखता है। लेकिन पीछे यहाँ पे स्पॉन्ज नहीं दिया गया है और वेट ज़्यादा है और ग्रिल बहुत ही अच्छी है। इसकी जो ग्रिल है ना बहुत ही छोटी छोटी है, तो इसके अंदर कुछ जा नहीं पाएगा। लेकिन सबसे अंदर में सबसे ज़्यादा मेरे को क्या पसंद आया पता है आपको, इसका एक प्योर मैट ब्लैक कलर और दूसरा ये वाला जो रेड कलर का अट्रैक्शन है ना वो बहुत ही मस्त है। तो जब अपनी Continental G T में ये वाला इंस्टॉल करेंगे ना तो चार चांद लग जाएंगे। तो इसको लगाने के लिए सबसे पहले ये जो ऊपर के जो होल है ना, ये ऊपर के दोनों होल वो यहाँ के ऊपर की डंडी के ऊपर डालना पड़ेगा। उसके बाद आप नीचे से पुश करना। तो देखिए ऊपर से मैं पहले लगा देता हूँ। तो ऊपर के जो हुक थे उसके अंदर मैंने ये Radiator Guard डाल दिया। अभी नीचे से अभी नीचे से फिटिंग करेंगे यहाँ से। भाई ओ भाई क्या भयंकर दिख रही है अपनी Continental G T, क्या शानदार लुक आ रहा है। देखिए देखिए यार, अब तो पहले से और इसका जो लुक है ना एनहांस हो गया है। देखो ओ my God क्या लुक आ रहा है यार। अभी है ना मैं हम अभी है ना हम लोग घर के कंपाउंड में ना, इसलिए इसका पर्सपेक्टिव अच्छा नहीं आ रहा। लेकिन जैसे हम लोग बाहर जाएंगे ना, मतलब बाहर जाके आपको मैं सिनेमेटिक व्यू बताऊंगा ना, तब आपको पता चलेगा कि ये कितना अट्रैक्टिव दिख रहा है। देखो वाह, अभी कैमरे में तो यार पता नहीं चल रहा, लेकिन अभी मैं सामने से देख रहा हूँ ना तो गजब का लुक आ रहा है। देखो गजब का, वाह। अभी लग रही है मेरी Continental G T एकदम हटके। इसका लगाने के बाद लाइफ जिंगा लाला। <laughs> बहुत ही ज़बरदस्त है, बहुत ही मस्त। मेरे को ये वाला ये वाली एसेसरीज लगा के मेरी मैं बहुत ही खुश हो गया। अब तक की सबसे बेस्ट एसेसरीज है ये वाली, क्योंकि यार है ना पूरा मैट ब्लैक है, प्योर मैट ब्लैक है और ऊपर से रेड कलर का उसके ऊपर पेंट किया गया है, तो क्या खतरनाक एनहांस हो रहा है उसका लुक। तो चलिए निकलते हैं मोटो ब्लॉगिंग करने के लिए।
अभी अभी जस्ट फर्स्ट टाइम स्टार्ट कर रहा हूँ आज के दिन, तो थोड़ी सी एक मिनट तक रुकना पड़ेगा जब तक अपना जो आर पी एम काटा है ना वो डेढ़ के नीचे नहीं आ जाता तब तक। ये वाइट काटा के नीचे आ जाएगा ना, उसके बाद अपने ये बाइक रेडी हो जाएंगी चलने के लिए। और लगता है पेट्रोल भी भरवाना पड़ेगा। और यार मिरर भी नहीं है तो इस बार मैं अपनी Continental G T को भगा नहीं पाऊँगा, आराम से चलाना पड़ेगा। मिरर थे मेरे यहाँ पे लेकिन वो टूट गए। देखो अपनी आर पी एम मीटर नीचे हो गया है। अभी हम लोग रेडी है जाने के लिए। गाइस मिरर के बिना कोई भी व्हीकल को चलाना इम्पॉसिबल है, मिरर के बिना। तो यार अभी जो मेरे मिरर है वो टूट गए थे, तो इसी वजह से मेरे को वो निकालने पड़े। अभी मैं जाने वाला हूँ मार्केट में, अपनी जो सिटी है ना जुबली बाग, वहाँ पे मैं जाने वाला हूँ मिरर लेने के लिए। लेकिन टाइम नहीं मिल रहा क्योंकि अभी नवरात्रि गई, उसके बाद दशहरा, दशहरे के बाद दिवाली की शॉपिंग कर रहे थे, घर की साफ़ सफाई कर रहे थे, तो टाइम नहीं मिला। अगर आपके पास Continental G T है या इंटरसेप्टर है तो आपके लिए एक बहुत ही हेल्पफुल एक मेरे पास इंफॉर्मेशन है, तो अगर वो आपके साथ शेयर करूँ तो बहुत ही अच्छा है। लेकिन वो इस वीडियो में नहीं करने वाला क्योंकि उसका वीडियो स्पेशल अलग से बनाना पड़ेगा। तो कोई भी जो अपने इंटरसेप्टर वाले या Continental G T वाले वो गलती की होगी ना, तो उसको Continental G T और इंटरसेप्टर चलाने में बिल्कुल भी मज़ा नहीं आएगा। वो एक गलती की वजह से मैंने भी बहुत ही बड़ी गलती की थी वो एक्सेसरीज इंस्टॉल करके, तो मेरे को वो निकालनी पड़ी। उसके बाद अपनी जो Continental G T की जो सिटिंग पोजीशन था ना, सिटिंग पोस्चर, वो एकदम परफेक्ट आया। तो वो क्या गलती की थी तो वो जानना है तो कमेंट जरूर करना, तो उसका वीडियो मैं अलग से बहुत ही बड़ा वीडियो बनाऊंगा, तो आपको आइडिया आएंगी, तो आप वो गलती ना करें। बाकी तो अभी ये वाली Radiator Guard की Accessory लगा के मैं बहुत ही खुश हूँ। आज जब पहली बार मेरे को पैसा वसूल हुआ। अभी देखो यार बाइक रिजर्व में आ चुकी है, मेरे को फटाफट से पेट्रोल पंप पे जाना पड़ेगा। फट रही है अपनी तो, बिल्कुल लिटरली फट रही है। जल्द से जल्द मेरे को मिरर की शॉपिंग करने जाना पड़ेगा। आपको कैसा लगा Radiator Guard, कमेंट करके जरूर बताना। चलिए फटाफट से भगा के निकलते हैं। चलो गाइस, कैसा लगा आपको ये सिनेमेटिक व्यू, मज़ा आया कि नहीं? तो ये देखिए आ गया मैं एक ऐसी जगह पे जहाँ पे मैं आराम से व्लॉगिंग कर सकता हूँ, आपको मेरी एसेसरीज बता सकता हूँ। तो गाइस यहाँ पे जो Radiator Guard लगा है ना वो एम टेक्निक का है, X Series, और ये Interceptor सिक्स फिफ्टी में भी लग सकता है और Continental G T six fifty में भी लग सकता है। तो अभी मैं राइड करके आया तो कुछ भी इसके अंदर से आवाज़ नहीं आ रही थी, एकदम परफेक्ट फिटिंग हो गया है, कोई भी दिक्कत नहीं उसके अंदर। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में ज़रूर रखूँगा, लेकिन कब जब आप मेरे को पूछेंगे कि भैया लिंक कहाँ पर है तब मैं वो लिंक रखूँगा, क्योंकि है ना कोई यार कमेंट नहीं करता तो मज़ा नहीं आती। इसकी प्राइस मैं बता देता हूँ कि ये मेरे को कितने में पड़ा। तो ये जो Radiator Guard है ना मेरे को one thousand three hundred rupees में पड़ा था। वैसे तो इसकी जो प्राइस है ना थोड़ी ज़्यादा थी, लेकिन मैंने ग्रेट इंडियन फेस्टिवल में मैंने मंगवाया था और उसके ऊपर थोड़ा सा डिस्काउंट चल रहा था, तो तो मेरे को ये one thousand two hundred ninety nine rupees में मेरे को पड़ा था। लेकिन मतलब one thousand two hundred ninety nine मतलब तेरह सौ रुपये, one thousand three hundred rupees. Okay so guys इस वीडियो को यहाँ पे एंड करते हैं। कुछ भी क्वेरी हो, कुछ भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो कमेंट करके जरूर पूछना, इसका आंसर मैं जरूर दे दूंगा। तो व्लॉग अच्छा लगा है तो लाइक करना, कमेंट करना, अपने चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी क्लिक कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, बाय बाय।